नमस्कार दोस्तों, मेरे इस चैनल में आप सबका स्वागत है। आज के इस वीडियो पर हम agastya Chauhan के बारे में बात करेंगे, किस तरीके से dehradun के ये निवासी थे और सात दिन पहले आपका सड़क हादसे में इनकी मृत्यु हो गई। साथ ही परिवार का जो आरोप है वो मर्डर की तरफ भी इशारा करता है कि उनके दोस्तों का हाथ है या जो भी है जो उनके साथ गए थे वो कहा गए। इस टाइप के आर्टिकल मैंने कई जगह से पढ़े हैं, देखे हैं, लेकिन पुख्ता बात मैं नहीं कर पाता जब तक कोई सबूत या फिर कोई पुलिस का स्टेटमेंट नहीं आ जाता। पर यहाँ पर हम बात करेंगे उस मुद्दे की जो कि काफ़ी दिनों से चल रहा है। अगर आप फेसबुक, यूट्यूब या सारे सोशल मीडिया पे जाएंगे तो आपको दिखाई देगा कि ये bike rider बहुत एक्टिव हैं और जनरली जो यूथ हैं, जो पंद्रह, सत्रह, अठारह साल के हैं, वो इंस्पायर होते हैं। तभी तो दस लाख सब्सक्राइबर मिल जाते हैं इतने आसानी से, या सभी जो भी bike rider के चैनल चलाते हैं उनकी मैं बात कर रहा हूँ। तो एक यूथ के लिए एक इंस्पायर कर देने वाले लोग होते हैं ये। लेकिन एक बात हम भूल जाते हैं, इससे पहले भी मैंने वीडियो बनाया था, मैं बता रहा हूँ कि चालीस पचास व्यू से ज़्यादा नहीं आए थे। शायद यूट्यूब का एल्गोरिथम ऐसा है कि लोग देखे भी नहीं, उसको सपोर्ट भी नहीं मिला। लेकिन वो बात मैं भी उस समय उठाया था तेज़ गति की, मतलब ये बाइक सही में ढाई सौ तीन सौ चल सकती है, बट किस रोड पे किस जगह पर हो आप, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। और उस समय भी मैं वीडियो बनाया था कि ये bike rider पे कंट्रोल करना चाहिए, क्योंकि हादसे की संभावना बढ़ जाती है। आप तो अपने जान को रिस्क में डालते हैं, साथ ही दूसरों की जान भी रिस्क में आ जाती है। ये सब सारी चीज़ें होती है। agastya Chauhan के साथ ये बताया जा रहा है कि उनकी जो बाइक है वो तीन सौ किलोमीटर पर आवर की स्पीड से वो उसको पहुंचा रहे थे। हालांकि वीडियो भी पहले ये बना चुके थे कि मैं ऐसा करूंगा आपका आगरा नोएडा एक्सप्रेस वे में, और साथ ही आपका जो आप वीडियो भी देख पा रहे हैं उसमें भी दो सौ के आसपास इनकी बाइक पहुंच रही है, गाड़ी पहुंच रही है, अगर ये इनकी बाइक है तो। मतलब प्रॉब्लम क्या है कि आप इतनी हाई स्पीड को जब चलाते हैं तो अपने आप एक्सेलेरेटर इतना फास्ट भगता है, पाँच से छः सेकंड में सौ किलोमीटर आ जाता है, तो फिर आपको भी कंट्रोल नहीं होता और आप सोचते हैं कि ये बिल्कुल हम प्रोफेशनल हैं या हम बहुत अच्छे से चलाते हैं। हालांकि वो ख़त्म हो गए, एक्सपायर हो गए, बात की बात पर यहाँ पर मुद्दा उन सभी लोगों के लिए है जो इस टाइप की बाइक खरीदते हैं और सोचते हैं कि हाई स्पीड हम चलाएं और रिस्क ना रहे। ये सब जो बाइक है जो आपके लिए, इसके लिए जो डिज़ाइन रोड होते हैं, कंपटीशन होता है, उसके लिए ये डिज़ाइन होते हैं। किसी एक्सप्रेसवे या किसी ये सब चीज़ों के लिए नहीं होते हैं। एक्सप्रेस में भी एक लिमिटेशन होता है कि सौ एक सौ बीस किलोमीटर पर आवर, वो भी फोर व्हीलर के लिए रहता है। कई एक्सप्रेस में तो बाइक अलाउ ही नहीं है। क्या सोच के अलाउ नहीं है? इसलिए सोच के अलाउ कि हादसे की संभावना बढ़ जाएगी। तो सौ एक सौ बीस ही का आइडियल स्पीड मांगी गई है आईआरसी गाइडलाइन में भी, इंडियन रोड कांग्रेस में भी, जब ये रोड है। और साथ ही एक हेडवे होता है। हेडवे का मतलब है कि दो गाड़ियों के बीच में कितने का अंतर होना चाहिए, ढाई सौ मीटर या तीन सौ मीटर, तब जाके आप सौ किलोमीटर पर आवर चल सकते हैं। मतलब दो गाड़ियों के बीच ढाई सौ का अंतर है, तब आप कंफर्टेबल चल सकते हैं और ब्रेक लगाएंगे तो ब्रेक अप्लाई होगा। लेकिन आप दो सौ तीन सौ चल रहे हो तो हादसे की संभावना तो रहेगी।
और साथ ही परिवार वालों को भी शुरू से ही समझाना चाहिए था कि बेटा इतनी तेज़ गाड़ी इस रोड पे चलाने लायक नहीं है। हाँ, कंपटीशन हो रहा है, कहीं हो रहा है, कोई सर्किट है तो बात अलग है, लेकिन ये तो नॉर्मल आम लोगों के लिए रोड है ना, तो फिर आप ऐसे करेंगे तो हादसे की संभावना तो रहेगी। और साथ ही जो बहुत सारे यूथ हैं, बहुत सारे लोग हैं, वो इंस्पायर हो रहे हैं ये सब चीज़ों से। तो मुझे लगा कि इस ओर ध्यान आकर्षित करना चाहिए। वीडियो अच्छा लगा है चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए मिलते हैं अगले इंटरेस्टिंग वीडियो में। वीडियो देखने का बहुत बहुत धन्यवाद।